नमस्कार, न्यूज पॉइंट लेकर हाजिर हूं मैं राजीव। दोस्तों, राहुल गांधी और अखिलेश यादव, जी हां, नाम तो सुना होगा इन दोनों नेताओं का आपने। राहुल गांधी और अखिलेश यादव एक बार फिर बीजेपी को मात देने की बड़ी तैयारी में जुट गए हैं। आपको आश्चर्य लग रहा होगा कि अभी अभी हरियाणा का चुनाव बीता है, कांग्रेस पार्टी वहां हार गई और अब अखिलेश और राहुल गांधी का नाम लेकर मैं कह क्या रहा हूं। जी बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, इन दोनों नेताओं ने एक बार फिर बीजेपी को मात देने की बड़ी तैयारी कर ली है। एक तरफ राहुल गांधी हरियाणा में कांग्रेस की हार के बाद बिल्कुल एंग्री यंग मैन वाले अंदाज में पूरी पार्टी में ऊपर से नीचे तक बदलाव लाने की रणनीति बना चुके हैं और साथ ही ईवीएम को लेकर पूरे देश में नई लड़ाई छेड़ने की तैयारी हो गई है। तो वहीं दूसरी तरफ अखिलेश यादव ने कल से उत्तर प्रदेश में ऐसी सियासी हलचल मचाई है जिसके कारण बिहार से होते हुए, बिहार उत्तर प्रदेश यहां से होते हुए दिल्ली तक और दिल्ली से आगे बढ़े अगर तो उधर महाराष्ट्र तक सियासी जमीन हिलने लगी है। बीजेपी तो इस समय हरियाणा में जीत के जश्न में मगन है और अब वो महाराष्ट्र और झारखंड की सत्ता में आने के ख्वाब बुन रही है। लेकिन क्या राज्यों की सत्ता में आने की तैयारी कर रही बीजेपी के हाथ से केंद्र की सत्ता चली जाएगी? ये एक बड़ा सवाल है। सवाल यह भी है कि क्या जल्द ही प्रधानमंत्री की कुर्सी से नरेंद्र मोदी हट जाएंगे? क्योंकि आज अखिलेश यादव ने नीतीश कुमार को एक बड़ा मशविरा दे दिया है और कहा है कि अब उन्हें बीजेपी का साथ छोड़ देना चाहिए। दरअसल जयप्रकाश नारायण की जयंती पर उनकी मूर्ति को माला चढ़ाने पहनाने पर कल से उत्तर प्रदेश में बवाल मचा हुआ है। बीजेपी सरकार ने अखिलेश यादव को रोकने के लिए बैरिकेडिंग कर दी तो अखिलेश यादव ने सड़क पर ही जेपी की मूर्ति पर माल्यार्पण किया और इसके बाद समाजवादी समर्थकों की भारी भीड़ के बीच उन्होंने बीजेपी सरकार की तानाशाही के खिलाफ मोर्चा खोला और नीतीश कुमार को कहीं वहीं से मशविरा दे दिया कि जेपी का अपमान करने वालों के साथ उन्हें नहीं रहना चाहिए, यानी जो बीजेपी है उसका साथ नीतीश कुमार को छोड़ देना चाहिए। इसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी अखिलेश यादव ने यही बात कही और साथ में ही बीजेपी पर तंज भी कसा। आइए जरा सुन लेते हैं क्या कुछ कह रहे हैं अखिलेश यादव। चर्चा की शुरुआत यहीं से और यहां के बाद जब आगे बढ़ेंगे तो राहुल गांधी ने क्या रणनीतियां बनाई हैं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को लेकर, ईवीएम को, ले, को लेकर देश में क्या कुछ चल रहा है और यहां से दिल्ली की कुर्सी तक और उसके बाद महाराष्ट्र और झारखंड में जो चुनाव होने जा रहे हैं उन चुनावों के पहले क्या कुछ चल रहा है, सब कुछ सब पर बात करेंगे, विचार करेंगे। लेकिन पहले दे रहे हैं नीतीश कुमार को। नीतीश कुमार को आप याद कीजिए, उन्होंने तो कह दिया था कि अब हम उधर नहीं जाएंगे, इधर ही रहेंगे। लेकिन अखिलेश की पहल के बाद अगर इंडिया गठबंधन यह प्रस्ताव देता है कि नीतीश पीएम की कुर्सी पर बैठ जाएं तो क्या पता नीतीश बाबू फिर इधर आ जाएं। वैसे अखिलेश यादव ने आज एक और जबरदस्त कटाक्ष भी किया है, वो भी जरा सुन लेते हैं क्या कुछ कटाक्ष में कह रहे हैं अखिलेश यादव। आएंगे राहुल गांधी और ईवीएम तक, लेकिन पहले लखनऊ में जो कुछ हुआ कल रात से लेकर आज तक उसे देख लेते हैं, सुन लेते हैं। अखिलेश यादव को सुनिए।
जब दिया बुझता है तो फड़फड़ाते हैं लोग।
ये हटने से पहले का ये क्रोध दिखाई दे रहा है। जब दिया बुझता है तो फड़फड़ाते हैं लोग।
तो सुन लिया आपने, जब दिया बुझता है तो फड़फड़ाते हैं लोग। इस बात के जरिए अखिलेश यादव ने योगी पर निशाना साधा है दोस्तों, या मोदी पर निशाना हो सकता है साधा हो, ये BJP के लोग ही तय करें। लेकिन अखिलेश के तेवर बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश की सियासत में अभी गर्मी और बढ़ेगी। हालाँकि मौसम धीरे धीरे सर्दी का आने जा रहा है। वहीं पर राहुल गांधी ने भी कल कांग्रेस की समीक्षा बैठक में जो तेवर दिखाए, उससे अब कांग्रेस में रहकर पार्टी के खिलाफ काम करने वाले लोग सहम गए हैं। बताया जा रहा है कि कल जिस तरह राहुल गांधी कांग्रेस कार्यालय अचानक पहुँचे, उससे पार्टी में हड़कंप है। आपको याद होगा कि कल राहुल गांधी मल्लिकार्जुन खड़गे के घर से जब निकले मीटिंग के बाद, समीक्षा बैठक के बाद, जहाँ उन्होंने और मल्लिकार्जुन खड़गे ने यह तय किया कि हरियाणा चुनाव को लेकर फैक्ट फाइंडिंग कमेटी हम बनाएँगे और फैक्ट फाइंडिंग करेंगे कि आखिर हार के पीछे की वजह क्या है। लेकिन वहाँ से जब राहुल गांधी निकले तो अपने घर न जाकर सीधे पहुँचे एआईसीसी दफ्तर, ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी 24 अकबर रोड पहुँचे और अचानक पहुँचे तो वहाँ पार्टी में, वहाँ के कार्यालय के अन्य सहयोगियों साथी में हड़कंप मचा हुआ है कल से। वैसे राहुल गांधी पहले ही कह चुके हैं कि जिन लोगों के मन में डर है वो पार्टी से चले जाएँ, और अब वो साफ तौर पर पार्टी हित से ऊपर अपने हितों को रखने वाले नेताओं के लिए भी नाराजगी दिखा रहे हैं। खासकर हरियाणा के क्षत्रपों तक यह मैसेज चला गया है कि उनकी मनमानी के दिन लद गए हैं। इधर हरियाणा में ईवीएम में गड़बड़ी की जो आशंका है उसे लेकर भी अब राहुल गांधी लंबी लड़ाई के मूड में आ गए हैं, क्योंकि सवाल अब लोकतंत्र बचाने का है। आज इधर महाराष्ट्र में संजय राउत ने भी कहा है कि चुनाव आयोग चूना लगाता है। जी हां, संजय राउत ने कहा है सुबह सुबह कि चुनाव आयोग चूना लगाता है, लेकिन उन्होंने यह भी कह दिया कि महाराष्ट्र में यह घोटाला नहीं हो पाएगा। आइए जरा पहले सुन लेते हैं संजय राउत को कि चुनाव आयोग कैसे चूना लगाता है और महाराष्ट्र चुनाव में यह घोटाला हम करने नहीं देंगे। संजय राउत कह रहे हैं, सुनिए जरा। बल्कि वो तमाम संवैधानिक संस्थाएँ भी हैं जो किसी तरह BJP की मदद कर रही हैं। इन संस्थाओं को उनकी जिम्मेदारी का एहसास कराने की लड़ाई भी अब india gathbandhan लड़ रहा है। वैसे महाराष्ट्र में BJP धांधली की रणनीति बनाए या ना बनाए, उसे अब यह सोचना होगा कि वो सहयोगी दलों को कैसे साथ रखे, क्योंकि अजीत पवार कल जिस तरह कैबिनेट बैठक से चले गए और उधर एकनाथ शिंदे एक महीने में करीब डेढ़ सौ फैसले लेकर अपना कद बढ़ाने में लगे हुए हैं। जी हां, सही सुन रहे हैं आप, पिछले एक महीने में करीब डेढ़ सौ नए फैसले ले चुके हैं एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र में, और अपना कद बढ़ाने में लगे हुए हैं एकनाथ शिंदे। ये दोनों ही बातें बीजेपी के लिए चिंता की हैं। चिंता की बात इसलिए क्योंकि यहां से बीजेपी बैकफुट पर नजर आती है, क्योंकि न पवार पर भरोसा कर सकती है बीजेपी और न ही शिंदे पर भरो-, भरोसा कर सकती है बीजेपी। ऐसे में अखिलेश यादव का तंज भी याद आता है कि दिया बुझने से पहले लोग फड़फड़ाते हैं, क्योंकि बीजेपी का दिया भी अब बुझने की तरफ ही बढ़ रहा है। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जिधर अखिलेश यादव ने इशारा किया है। लेकिन इस सबके बीच अभी आपने देखा परसों शाम को चुनाव आयोग पहुंचा था कांग्रेस का डेलीगेशन, आपने वो भी देखा था। जरा चुनाव आयोग जब पहुंचा था कांग्रेस का डेलीगेशन और उसने जो बातें अपनी रखी थी, क्या बातें रखी थी, जरा एक बार फिर से सुन लेते हैं। आप याद कीजिए कि, अ, अ, उस समय कांग्रेस के डेलीगेशन में अभिषेक मनु सिंघवी थे, पवन खेड़ा थे, अ, हुड्डा थे, भूपेंद्र सिंह हुड्डा, अ, इनके अलावा बहुत सारे तमाम नेता, अशोक गहलोत भी थे, ये केसी वेणुगोपाल भी थे, ये तमाम नेता थे जो शाम के 6 बजे जाकर इन्होंने ज्ञापन सौंपा था और चुनाव में गड़बड़ियों को लेकर कुछ पॉइंट्स, अ, जो है वो वहां पर सबमिट किए थे। कुछ पॉइंट्स में एक ज्ञापन सबमिट किया था, उनको सौंपा था। आज उसके बाद फिर से ये आप तस्वीर देख रहे हैं चुनाव आयोग से बाहर निकलते हुए, लेकिन आज एक बार फिर जो कांग्रेस ने एक और लेटर सौंपा है। ये लेटर आप देख लीजिए, चीफ इलेक्शन कमीशन को लेटर, अभी से थोड़ी देर पहले ये लेटर जयराम रमेश ने भेजा है, अ, चुनाव आयोग को। इसमें 20 गड़बड़ियों का, 20 सीटों पर गड़बड़ियों की बात साफ-साफ कही गई है। इस चिट्ठी को साझा करते हुए कांग्रेस ने क्या कुछ लिखा है, अ, जरा उसको देख लेते हैं। ट्विटर पे क्या कुछ लिख रही है, जयराम रमेश लिख रहे हैं, 9 अक्टूबर को कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने चुनाव आयोग को शिकायतों से भरा ज्ञापन सौंपा था। आज उसे आगे बढ़ाते हुए हमने एक अपडेट ज्ञापन दिया है, जिसमें हरियाणा के 20 विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव प्रक्रिया में गंभीर और स्पष्ट अनियमितताओं को हाईलाइट किया गया है। हमें उम्मीद है कि चुनाव आयोग इस पर संज्ञान लेगा और उचित निर्देश जारी करेगा। ये कह रहे हैं जयराम रमेश। कांग्रेस पार्टी की तरफ से ये ज्ञापन सौंपा गया है और जिसमें 20 विधानसभा, अ, का जिक्र यहां पर किया गया है। मामला सिर्फ ये 20 विधानसभा या ऐसे कुछ ज्ञापनों का नहीं है दोस्तों, मामला जो है वो ये है चुनाव की गड़बड़ियों का। चुनाव में कौन सी पार्टी आगे कौन सी पार्टी पीछे, ये तो रिजल्ट के आने के बाद हम बता पाते हैं और वो आपने देख लिया। 8 तारीख को जो रिजल्ट आए उस रिजल्ट के बाद खूब समीक्षाएं हो रही हैं और 99% लोग कांग्रेस को समझा रहे हैं कि कांग्रेस को क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। लेकिन 1% हम जैसे लोग हैं जो ये बता रहे हैं कि चुनाव में गड़बड़ियां क्यों होती हैं, इस पर ध्यान देने की जरूरत है। आखिर ऐसी चिट्ठियां क्यों जयराम रमेश को लिखनी पड़ रही हैं, या आज से चौदह साल पीछे जाइए 2010 में, तो BJP को ऐसी चिट्ठियां क्यों लिखनी पड़ रही थी चुनाव आयोग को, जब यह कहा जा रहा था कि 2009 के चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने धांधली की है। और इतना ही नहीं, उस समय जीवीएल नरसिम्हा राव ने ईवीएम पर एक किताब लिख डाली थी। ये सब कई बार हम लोग इसी मंच से रिपीट कर चुके हैं, लेकिन ये बात यहां पर क्यों हम कह रहे हैं, इसलिए कह रहे हैं कि चुनाव की प्रक्रिया में जो धांधली है, वोटर लिस्ट से लेकर रिजल्ट तक जो धांधली है, जो यहां हर तरह की धांधलियां, उस पर आखिर ब्रेक कैसे लगे? आप ये कहते हैं कि कांग्रेस को अपने नेताओं को, लोकल नेताओं को ठीक करना चाहिए, कांग्रेस को इस पर ध्यान देना चाहिए, ईवीएम की चोरी ना हो, इन सब पे ध्यान देना चाहिए। लेकिन ये जो स्वतंत्र संस्थाएं, संवैधानिक संस्थाएं, जिसमें सब सर्वोपरि है चुनाव आयोग, जो देश के लोकतंत्र की सुरक्षा करता है, जो देश के लोकतंत्र को चुनाव के जरिए मजबूत करने की कोशिश करता है, उस चुनाव आयोग पर अगर उंगलियां उठ रही हैं तो आखिर क्यों? ये यहां पर एक बहुत बड़ा सवाल है, सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन उससे पहले ये जो आप चिट्ठी और उसके लिए जयराम रमेश की का जो ट्वीट है वो देख रहे थे, जरा ये भी सुना देना चाहता हूं, जो साथी सुन लिए होंगे उनके उनसे माफी मांगते हुए, क्षमा चाहते हुए इसको यहां पर सुनाना दिखाना जरूरी है, इसलिए जरा सुनिए यहां पवन खेड़ा ने क्या कुछ कहा था जब परसों चुनाव आयोग से मिले थे। तो परसों चुनाव आयोग से मिलने के बाद पवन खेड़ा इसी पर अपनी बात जो रख रहे थे, जरा उसे सुन लीजिए।
के सी वेणुगोपाल जी, अशोक गहलोत जी, अजय माकन जी, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, जयराम रमेश जी, उदय भान जी और सिंघवी साहब भी थे, वो ऑनलाइन जुड़े। इलेक्शन कमीशन को हमने अवगत कराया। करीब 20 शिकायतें जो हमारे पास आई हैं, उनमें से सात लिखित शिकायतें जो अभी आई हैं सात कॉन्स्टिट्यूएंसीज से, जिसमें बैटरीज का खास तौर पे जो निन्यानवे प्रतिशत बैटरीज दिखा रही थी काउंटिंग के दिन, और बाकी मशीनें जो सामान्य थी वो 60-70 प्रतिशत दिखा रही थी, उससे हमने चुनाव आयोग को अवगत कराया और चुनाव आयोग ने हमें ये आश्वासन दिया है, क्योंकि माकन जी ने और सिंघवी साहब ने एक मांग रखी कि वो तमाम मशीनें जिनके बारे में आज जिक्र किया है, शिकायत की है, उन मशीनों को सील कर दिया जाए, सिक्योर कर दिया जाए जब तक इसकी जांच पूरी नहीं हो जाती। हमने चुनाव आयोग को ये भी कहा कि अगले 48 घंटे में हम बाकी शिकायतें जो हमारी एकत्रित हो रही हैं, हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष उदय भान जी इकट्ठी कर रहे हैं, वो तमाम शिकायतें भी हम अगले 48 घंटे में उपलब्ध करा देंगे चुनाव आयोग को, और उसके बाद वो सारी मशीनें सिक्योर कर दी जानी चाहिए ताकि उससे कोई छेड़ाछाड़ी न हो सके जब तक जांच पूरी नहीं हो जाती। और कोई सवाल? चुनाव आयोग ने क्या आश्वासन? चुनाव आयोग ने हमें आश्वासन दिया है कि वो।
तो ये परसों का जिक्र यहाँ, परसों जब चुनाव आयोग पहुंची थी कांग्रेस पार्टी, उस समय कांग्रेस पार्टी का ये डेलीगेशन पहुंचा था, उस समय का जिक्र है। और उसके बाद आज एक प्रेस नोट जारी किया गया है इधर से कांग्रेस पार्टी की तरफ से, और अर्बन एरिया में कैसे यहाँ पर धांधली हुई है टर्नआउट में, वो सब भी इसमें बताया गया है आज जो जयराम रमेश ने चिट्ठी लिखी है। और सबसे बड़ी बात कि यहाँ अलग अलग सीटों पर, जिसमें मैं देख पा रहा हूं जहां तक गुरुग्राम है, फरीदाबाद है, पंचकुला है, बल्लभगढ़ है, सोनीपत, करनाल, बादशाहपुर, ये तमाम सीटें ऐसी हैं। फिर उसके अलावा कालका, पंचकुला, ये चौदह, ये टोटल नब्बे सीटों का, और कहां कैसे यहां पर टर्नआउट में, वोटर टर्नआउट में गड़बड़ियां हुई हैं, और कहीं मैक्सिमम सात प्रतिशत तक, सेवन परसेंट तक ये सारी चीजें। और इसमें सेवनटीन ए, सेवनटीन बी, सेवनटीन सी का जो जिक्र आता है बार बार ईवीएम में, इन सब का भी, वीवीपैट की बात, ईवीएम की बात, ये सारी चीजें यहां लिखी गई हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको साझा हम करेंगे आप लोगों के बीच जब हम इस चर्चा के दौरान आगे बढ़ते हैं। तो चलिए इन्हीं तमाम मसलों पर हम आते हैं, अब चर्चा की शुरुआत करते हैं दोस्तों। हरियाणा रिजल्ट पर।
अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा भी कि इस परिचर्चा पर आपकी क्या राय है। धन्यवाद।